पुन्यात फैब इंडियाचे दूसरी एक्सपरियेंस सेंटर बाने रेथे सुरू करना तले याटी कानी मोठा प्रमनाद रहा काकर्शित होता है पुन्यात फैब इंडियाचे दूसरी एक्सपरियेंस सेंटर चे बाने रेथे उदगाटन करना तले प्रत्यक्ष खरिदी विवारा इतकच इथे आनन दाले ही महत्वदेन तले याटी करने हाई नकी चेक वेगला अनुभवसेल असदालन खास फैब इंडियाने बनो लेला है वस्त्र प्रावरने सोंदरे प्रसादने गुरूप योगे साहित्य अशा आने गुष्टी एकास्ट करने तुमाला पाहला में तील अने खरिदी कराला सुधा में तील से एक्सपरियंस में सेंडर खोला था उसमें रिसवांस बहुत अच्छा है और जो हमने टागिट सेट किया था अउन में हम तक्रीबं तक्रीबं उसका 115 से 120% कर रहे हैं तो चौथे महीने में मतलब एपरिल में हमने उसको शुरू किया था और अभी हमने आज 5 सितंबर को हम यह दूसरा Experience Center पूने का लांच कर रहे हैं तो यह मतलब पूना शेहर में confidence है, विश्वाश है कि कस्मर्स हमको उस तरीके का सपोर्ट देते हैं कि हमने यह investment किया है और दूसरी चीज़ यह होती है कि मतलब यह शेहर जिस तरीके से बढ़ रहा है तो बानेर एक ऐसी जगा है जहांपे की आने वाला future residential high end residential जो है वो बानेर की तरफ आ रहा है और लोग इदर settle हो रहे हैं तो जब हम localities को map करते हैं जब हम residential areas को map करते हैं उन सब चीज़ों को ध्यान बर रखते हुए हमने बानेर को select किया और यहां पे भी experience center खोला है हमारा aim यह था लक्ष यह था कि दिवाली से पहले हम एक और experience center खोलें पूना में और हमारा जो अगला experience center आएगा वो ससून में आएगा हम थोड़ा वेट कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पर metro का काम चल रहा है लेकिन जैसे ही metro का काम खतम होगा तो जो ससून स्टोर है उसको हम experience center में convert करेंगे तो यह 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 फैब काफे हैं आजकल जो लोग हैं वो सारे healthy food की तरफ उनका रुजहान है और healthy food के लिए फैब काफे जो आपको offer करता है वो बहुत अच्छा platter है बहुत अच्छी dishes हैं आपको खाने के बाद Fab Cafe में एक बार आने के बाद खाना पसंद आता है और हम यह देख रहे हैं कि आउंद के Fab Cafe में customers बहुत repeat आ रहे हैं मतलब ऐसा नहीं कि आपने एक बार गए और उसके बाद आफ दूसरी बार नहीं है तो repeat customers बहुत आ रहे हैं ज्यूंकि हमारे लिए एक बहुत इंकरेजमेंट वाली बात है और इसलिए हमने यह दूसरा फैप काफे भी यहां पे पुना में किया है